हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सारे लोगों का आपके अपने चैनल Aspirants Live पे। दोस्तों ये आज हमारा हिंदी का चौथा क्लास है और इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं मुहावरे और लोकोक्तियां। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा है कि बिहार सिविल कोर्ट क्लर्क और प्यून दोनों के लिए ये क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस क्लास में हम लोग टोटल के टोटल क्वेश्चंस जो हैं वो एमसीक्यू बेस्ड करने वाले हैं। पिछले वाले क्लास में हम लोगों ने बहुत सारा विलोम शब्द देखा था, फिर अनेक शब्द के लिए एक शब्द देखा था और भी बहुत सारी क्लासेस हम लोगों ने देखी थी, ठीक है। लेकिन आज इस क्लास में आप लोगों को फिर से कॉमेंट में आंसर बताना है कुछ क्वेश्चंस के जो मैं वीडियो के एंड में देने वाला हूं, तो ध्यान से वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और एक बहुत बड़ी खुशखबरी है जो मैं आपको इस वीडियो में भी बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए, तो पहला वाला जो आपका सवाल है वो क्या लिखा है, पहला वाला मुहावरा हम लोग पढ़ लेते हैं कि आधा बनना मुहावरे का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। आधा बनना मुहावरे का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। जैसे क्या पहला वाला ऑप्शन क्या है कि जानबूझकर किसी बात पर ध्यान ना देना, मूर्ख बनना या फिर वैमनस्य होना या फिर प्रयत्न ना करना, ऐसा लिखा गया है। तो आधा बनने का मतलब यहाँ पे ये होगा कि जानबूझकर क्या है किसी बात पर ध्यान ना देना। आधा होना अलग हो जाएगा, अगर आप देखोगे तो आधा होना अलग हो जाएगा, लेकिन आधा बनना मतलब खुद से बनना, ठीक है। तो इसके कहने का मतलब है कि जानबूझकर किसी भी बात पे ध्यान न देना, मतलब आप कह सकते हो कि भाई साहब किसी बात को क्या है इग्नोर करना है ना, किसी बात को क्या है इग्नोर करना, इसका मतलब क्या होगा हमारा आधा बनना, मतलब जानबूझकर किसी बात पर ध्यान ना देना, ठीक है। चलिए, बहुत सारे हम लोग मुहावरे को एग्जाम्पल से भी समझने वाले हैं। दूसरा क्या है कि आधा तीतर आधा बटेर होना का अर्थ क्या होगा, यह आपसे पूछा है। आधा तीतर होना और आधा बटेर होना, आपने सुना होगा कि अदरत गगरी छलकत जाए, या फिर इंग्लिश में इसको ऐसे भी कहते हैं कि little knowledge is very dangerous thing, ठीक है। इसका ऑप्शन क्या है कि उचित सामंजस्य का अभाव होना, छोटा बड़ा होना, बेमेल तथा बेढंगा, या फिर बिरंगा होना, है ना। कहने का मतलब क्या कि आधा तीतर आधा बटेर होने का मतलब क्या है भाई, बेमेल तथा बेढंगा होना, बेमेल तथा बेढंगा होना। जैसे मान लो कि दो लोग खड़े हैं और आधा ज्ञान इसके पास है और आधा ज्ञान इसके पास है, तो दोनों मिलेंगे तभी तो पूरा होगा, लेकिन ये आधा तीतर है और आधा बटेर है, तब यहाँ पे क्या होगा कि भाई साहब बेमेल भी हो जाएंगे और बेढंगा भी हो जाएंगे। याद करने का ट्रिक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे जैसे ही कल आप लोगों को मैंने वीडियो में बताया था कि 50% डिस्काउंट का ऑफर कल तक ही था, लेकिन कल वाला जो वीडियो गया था उसमें बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कोर्स परचेज नहीं कर पाए थे या फिर इनवैलिड कूपन कोड बताया गया था। तो आज रात 12 बजे तक ये ऑफर वैलिड रहेगा, तो फटाफट से इनरोल करा लीजिए, वरना इस कोर्स का जो दाम है वो 899 हो जाने वाला है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे वाला जो हमारा सवाल है लिखा है मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए, मंत्र फूकना। मंत्र फूकना मुहावरा है आपका, उसका जो अर्थ है वो आपको स्पष्ट करना है। पहला क्या है, वशीकरण करना, प्रभाव दिखाना, क्रोध शांत होना या फिर बहका देना। तो अगर नॉर्मली देखा जाए तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है, मंत्र फूकना का जो अर्थ होने वाला है वो वशीकरण होगा, है ना। वो क्या होगा, वशीकरण होगा। या फिर किसी किसी ऑप्शन में अगर वशीकरण नहीं होता है तो बहका देना भी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ठीक है। जैसे मान लो कि आप मेरे सामने बैठे और हम ऐसा मंत्र फूक दिए आपको कि आप जाकर एग्जाम में सफलता हासिल कर लो, क्लर्क हो चाहे प्यून वाला बैच में, तो वो जो वशीकरण होगा वो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, वो मंत्र फूकना बहुत हेल्पफुल होगा। लेकिन ये टोटका संबंधित बात हो जाता है, इसलिए यहाँ पे इसको क्या लिखाएंगे भाई, वशीकरण करना हो जाएगा, ठीक है। चलिए आ जाइए बुआरे दूसरे वाले सवाल पे। दूसरा वाला सवाल क्या है, लिखा है कि मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए, अंतर के पथ खोलना। अंतर के पथ खोलना कहने का मतलब है प्रशंसा करना, भेद खोलना, विवेक से काम लेना, अपमानित करना। ये चार ऑप्शन आपके पास है। अंतर के पथ खोलने का मतलब है कि सोच समझ कर काम लेना, बात समझ रहे हैं, सोच समझ कर काम लेना इसका मतलब होगा, मतलब विवेक से काम लेना। आप ऐसे कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कि विवेक से काम लेना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या है भाई, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दूसरा, दूसरा आ जाइए, दूसरा आ जाइए, मुहावरे का उचित विकल्प चुने, खग जाने खग की भाषा। क्या है भाई कि खग जाने खग की भाषा कहने का मतलब क्या होगा। पहला ऑप्शन है कि चालाक ही चालाक की भाषा समझता है, बिल्कुल अनपढ़ होना, असंगत वस्तुओं का मेल बिठाना, धीमी स्वर में बातों को समझाना। तो भाई एक बात समझो कि खग जाने खग की भाषा, चोर ही चोर की भाषा जान सकता है। तो इस शब्द को हम लोग कह सकते हैं, मुहावरे का जो अर्थ होगा वो हम लोग कह सकते हैं कि चालाक ही चालाक की भाषा क्या करता है, समझता है, ठीक है। चालाक ही चालाक की भाषा क्या करता है भाई, समझता है, ठीक है। तो खग जाने खग की भाषा मतलब चालाक ही चालाक की भाषा समझता है। दूसरा आ जाइए, लिखा है कि मुहावरे का उचित विकल्प चुने, बालू की भीत। बालू का अगर कोई भी सामान बनाया जाता है तो उस समय उसका जो ड्यूरेशन होता है लाइफलाइन का वो बहुत कम होता है, तो इसलिए इसका ऑप्शन जो है वो निरसार यहाँ वस्तु है, फिर रेगिस्तानी इलाका है, शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तु है, इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग कह सकते हैं कि जब लाइफ लाइन जो ड्यूरेशन बहुत कम होता है तो शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तु हम लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर कर सकते हैं। दूसरा आ जाइए, लिखा है क्या कि मुहावरे का उचित विकल्प चुने, पांव में शनिचर होना। शनिवार को शनिचर कहते हैं कि भैया शनिचर अगर ढैया अगर सारे साथी लग जाता है किन्हीं लोगों पे तो बहुत मुश्किल हो जाता है, जीवन में रहन सहन का ढंग एकदम बेढंग हो जाता है और जिंदगी अस्त व्यस्त हो जाता है, ऐसे ज्योतिष लोग कहा करते हैं। तो भाई दुर्घटना होना, एक स्थान पर स्थिर ना रहना, दुख सहना, कष्ट में आना।
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो एक स्थान पर स्थिर ना रहना बिल्कुल सही आंसर है कि पांव में शनिचर लगने का मतलब है कभी यहां कभी वहां, कभी वहां कभी वहां। इसलिए आपको अगर शनिचर नहीं लगवाना है तो एक ही जगह रहकर आपको तैयारी करना पड़ेगा, पढ़ाई करना पड़ेगा, एक कंटेंट पे कंटिन्यू रिदम के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ ध्यान लगाना पड़ेगा और सफलता वहीं से आएगा। क्योंकि एक ही जगह से अगर आपको इतना भर भर के कंटेंट मिल रहा है हमारे चैनल से तो कहीं जाने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए दूसरा चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि मुहावरे से मुहावरे के उचित विकल्प का चयन कीजिए। कूप मेढक होना मतलब घर से बाहर रहना, कुएं में गिरना, प्रसन्न होना या फिर अत्यंत सीमित ज्ञान। कूप मेढक होने का मतलब क्या होता है भाई कि अत्यंत सीमित ज्ञान, अत्यंत कम ज्ञान, है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? अत्यंत सीमित ज्ञान होना आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कूप मेढक होना, कूप मेढक होना, ठीक है। चलिए दूसरा क्या है, दूसरा लिखा है आंधी के आम। आंधी के आम कहने का मतलब क्या है कि आंधी आएगा आम गिरेगा, ऐसा आपके मन में सवाल चल रहा होगा। आंधी के आम कहने का मतलब होगा कि सस्ती वस्तु बिल्कुल नहीं होगा, दुर्लभ वस्तु बिल्कुल नहीं होगा, कठिनाई से प्राप्त वस्तु नहीं होगा, जबकि आसानी से प्राप्त वस्तु होगा और जिसके लिए कोई ज्यादा कठिनाई करने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। मतलब इसको कह सकते हैं कि उपहार में प्राप्त वस्तु, उपहार में क्या है प्राप्त वस्तु। जैसे आंधी आया पेड़ किसी का, किसी और का, आम किसी और का, हम लोग जाते थे लूट के ले आते थे, समझ रहे हो ना। अभी भी सिस्टम चल ही रहा है, अभी भी लोग परेशान है जिनका वृक्ष है, जिनका पूरा क्या बोलते हैं उनको, जिनका पूरा खेती है, जिनका पूरा आम का पेड़ है, अभी भी सिस्टम चल ही रहा है। तो आंधी आता है, लोग सुबह सुबह झोड़ा लेके चले जाते हैं भाई, है ना, कि चलो दो तीन चार गो आम ले आएंगे तो बड़ा मन लगेगा खाने में। तो उपहार में प्राप्त वस्तु या फिर बिना मेहनत के प्राप्त वस्तु को हम लोग क्या कहेंगे, आंधी के आम कहने वाले हैं। दूसरा कलम तोड़ना, लिखा है मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए। कलम तोड़ना, आपने जब टेंथ का एग्जाम दिया होगा या फिर ट्वेल्थ का एग्जाम दिया होगा तो उसमें घर वाले आपसे पूछे होंगे क्या जी कलम वलम तोड़ के आए हो ना, मतलब बढ़िया से लिख के आए हो ना, सुंदर से लिख के आए हो ना, पूरा लिख के आए हो ना। तो कलम तोड़ने का मतलब होता है बढ़िया लिखना। क्या होता है भाई, बढ़िया लिखना है, इधर उधर की बात करना नहीं होगा, व्यर्थ लिखना नहीं होगा, स्वागत करना नहीं होगा। कलम तोड़ने का मतलब क्या होगा, बढ़िया लिखना होगा, ठीक है। चलिए दूसरा मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए। आंख लगना, आंख लगना बहुत ही नॉर्मल चीज है। अगर आप रात भर नहीं सोते हो पढ़ाई के कारण, कुछ और चीज के बारे में मैंने चर्चा नहीं किया है, अगर आप रात भर नहीं सोते हो पढ़ाई के कारण तो सुबह सुबह क्या होता है भाई, झपकी लगता है। झपकी लगना मतलब नींद आना। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। होश उड़ना, भयभीत होना, युद्ध में मारा जाना, ये सब नहीं होगा। आंख लगना मतलब क्या, झपकी लगना, ऐसा हम लोग कह सकते हैं। अच्छा दूसरा आ जाइए, लिखा है भाई कि मियाँ जी की दाढ़ी ताबीजों में खत्म हो जाना। मियाँ जी की दाढ़ी जो है वो ताबीजों में खत्म हो जाना। कहने का मतलब है कि लालच लोग हमेशा, लालची लोग जो होते हैं कुछ ज्यादा लालची, ऐसे कहा जाता है कि मनुष्य स्वभाव से ही लालची होता है, human is greedy by nature. लेकिन जो लोग ज्यादा लालची होते हैं वो अपने दुर्लभ वस्तुओं को अपने लालच के कारण बहुत सारे वस्तुओं को खो देते हैं, है ना। That is called हमारा क्या हो जाएगा, मियाँ जी की दाढ़ी ताबीजों में खत्म हो जाना। मतलब किसी व्यक्ति को दूसरे के द्वारा देखने में समाप्त हो जाना कि भाई वो ऐसा कर रहा है तो हम भी ऐसा करेंगे, और इसी लालच में अपना सारा संपत्ति, अपनी सारी बेशकीमती चीजों को कहीं दान करना, कहीं लगाना, कहीं हार जाना, ब्ला ब्ला, यही सारी चीजें जो है वो चलती रहती है। आगे चलते हैं। गुस्से में आग लगना, जमालो जमालो दूर खड़ी। गुस्से में आग लगा, सॉरी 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 सॉरी, ये क्या है भाई, भूस में आग लगा जमालो दूर खड़ी। मैंने कुछ और सोच लिया था। भूस में आग लगा जमालो दूर खड़ी, मतलब भूस में कहीं पे आग लग जाता है तो लोग बाहर खड़ा होके देखता नहीं कि अच्छा आग लगा हुआ है अब कैसे होगा, लोग सोच रहा है, लोग तमाशा देख रहा है। तो कलह का बीज बोकर तटस्थ क्या है करना, मतलब क्या है, कलह का आप कहीं जाओगे, चार ठो दोस्त बैठा हुआ है, दो आप भी बैठे हुए हैं, और दोनों मिलके पहले ही से मन में प्लानिंग है कि भैया चारों को लड़वा देना है, है ना। तो चारों को अगर लड़वा दोगे तो क्या होगा कि चारों में कलह करवा दो, दूर से खड़ा कर दो, क्या भाई मजा आ रहा है ना, चारों तो लड़ लिया, अब क्या होगा, है ना। तो इस तरीके का बात होता है कि भाई किसी के बीच में कलह करा देना और दूर खड़े होकर मजे लेना। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दूसरा क्या है भाई, ना अंधे को न्योता देते ना दो जने आते, मतलब ना अंधा को न्योता देते और ना दो जने आते, ऐसा लिखा गया है। मतलब गलत काम करने पर मुसीबत का सामना करना, अंधे व्यक्ति सदैव संकट का कर्ण बनते हैं, अंधे के साथ एक व्यक्ति अवश्य आता है, ना यह काम करते ना मुसीबत खड़ी होती। बात समझना कि ना अंधे को न्योता देते और ना दो जने आते, मतलब क्या, ना यह काम करते, समझ रहे हो बात को, ना यह काम करते और ना यह मुसीबत खड़ी होती। तो यही हमारा सही आंसर है, ठीक है। ना अंधे को न्योता देते ना दो जने आते, मतलब ना ऐसा काम करते ना मुसीबत खड़ी होती। आगे आ जाइए, आगे क्या है लिखा हुआ कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा। जंगल में, है ना, घर द्वार में नहीं कि अंगना में मोर नाच लिया किसने देखा, जंगल में मोर नाचा किसने देखा, ऐसा कहा गया है। तो भाई एक बात ध्यान रखना कि किसी व्यक्ति के द्वारा बताई हुई बात पर प्रमाण न होना, विश्वास न करना। जंगल में मोर नाचा किसने देखा, भैया जंगल जाएंगे तब ना देखेंगे, जंगल तो गए भी नहीं किए हैं, ठीक है। तो कोई ऐसा बात आदमी कह रहा है जिसका कोई प्रमाण नहीं है, जिसका कोई विश्वास नहीं है, वही चीज है यहाँ पे कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, मोर एकांत में नाचता है, बिल्कुल गलत है। विदेश में रहने वाला व्यक्ति बड़प्पन का कोई स्वीकार नहीं करता, है ना, बड़प्पन को कोई स्वीकार नहीं करता, ये भी गलत है। छिपकर किए जाने वाले काम का महत्व नहीं होता, ये भी गलत है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है कि <coughs> सॉरी, किसी व्यक्ति के द्वारा बताई हुई बात का प्रमाण न होना और फिर विश्वास न करना। जंगल में मोर नाचा किसने देखा, ठीक, आगे आ जाइए।
लिखा है घी का लड्डू टेढ़ा मेरा, घी का लड्डू है, लड्डू ऐसा वैसा नहीं है, लड्डू घी का है, समझ रहे हैं, लड्डू ऐसा वैसा नहीं, लड्डू घी का है, और घी का लड्डू अगर टेढ़ा मेरा ही हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, भैया घी का है ना, तो घी का हर सामान स्वादिष्ट होता है। भाई स्वादिष्ट के बारे में बात नहीं किया गया। लड्डू सदैव स्वादिष्ट होता है, बढ़िया माल से तैयार की हुई वस्तु हमेशा सदैव अच्छी होती है। काम की वस्तु कुरूप होने पर भी ठीक समझी जाती है। भैया हम लड़कों का वही हाल है, हम लड़के कैसे भी हैं, स्मार्टनेस, हैंडसम ये सब नहीं देखा जाता है, आपका बस देखा जाएगा लड़का कितना कमाता है। एक एज ऐसा आता है कि उसके बाद सिर्फ और सिर्फ आदमी के मन में यही होता है, सामने वाले के मन में, कि बच्चा कितना कमाता है। आप ये नहीं देखा जाएगा आप कितने लंबे हैं, कितने चौड़े हैं, कितने स्मार्ट हैं, कितने हैंडसम है, है ना, कितना अच्छा आपने बाल स्ट्रेट कराया है, कितना अच्छा आपने दाढ़ी रखा है, ऐसा कुछ नहीं देखा जाएगा। सिर्फ और सिर्फ देखा जाएगा कि लड़का कितना कमाता है और लड़का करता क्या है। वही चीज है कि काम की वस्तु कुरूप होने पर भी समझी जाती है। आप कितना भी हैंडसम हो जाओ और कुछ नहीं करो, कोई नहीं पूछेगा, कोई नहीं पूछेगा, इस बात की गारंटी है। अगर आप हैंडसम नहीं हो, थोड़ा सा नाक टेढ़ा है, थोड़ा सा ऊपर देखते हो, थोड़ा सा बाल अगर उड़ा हुआ है, कोई इशू नहीं, अगर आप कमा रहे हो, पैसा है आपके पास, तो फिर भी काम चलेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे लिखा है कूद कूद कर मछली बगुले को खाए। कहने का मतलब है कि कूद कूद कर मछली जो है वो क्या है भाई, बगुले बगुले को खाए। कहने का मतलब है कि बगुला मछली को खाता है या मछली बगुला को खाएगा भाई। कूद कूद कर मछली बगुले को खाए ऐसा कहा जा रहा है। मतलब क्या है कि मछली जल की रानी है और जल के अंदर रहती है, तो उसका तो अपना क्षेत्र है, अपना क्षेत्र है और उस क्षेत्र में वो कुछ कर सकती है, समझ रहे हो ना। मतलब अपनी गली में कुत्ता क्या होता है, कुत्ता भी शेर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। आगे जो हमारा सवाल है कि तेल देखो तेल की धार मत देखो, ये भैया थोड़ा सा गलत है, यहाँ पे तेल की धार मत देखो कर लेना, ठीक है। तेल के फैलने पर उसकी घर की दिशा देखनी चाहिए। रुख पहचान करना, काम करते समय उसकी पहचान करना, तेल की धार देखकर तेल का परीक्षण करना, ये सारा का सारा गलत है। आंसर हमारा होगा कि जब भी आप कोई काम करो तो तेल देखो, तेल की धार मत देखो, मतलब उस काम का रुख पहचानो कि इसका विजन कितना क्लियर है, इसका फ्यूचर क्या है, इन सारे चीजों के बारे में कहा गया है कि रुख पहचान करना, और यही आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए मेरे प्यारे भाई, लिखा है अपनी अपनी डफली अपना अपना राग, मतलब जितने लोग है ना, जितने लोग उतना विचार, ऐसे कहने का मतलब होता है। पहला ऑप्शन है अपनी अपनी डफली को लेकर अपना अपना गीत गाना, ये तो भैया नाच गाना वाला बात हो गया। दूसरा अपने ढंग से अपना काम करना, डफली और राग में समानता ना होना, विचारों में भिन्नता होना, विचारों में भिन्नता होना। देखो ऐसे भी कहा जाता है कि पांच दोस्त है और पांचों दोस्त अगर बुद्धिजीवी है ना तो समूह कभी नहीं बनेगा, समझ रहे हो। ज्यादा बुद्धिजीवियों का समूह कभी बनता ही नहीं है, हमेशा अप एंड डाउन चाहिए, है ना, हमेशा या तो अपने से बड़े या, या, या फिर ज्यादा ज्ञानी या फिर कुछ छोटे जो थोड़ा कम जानते हैं उनको सिखाना पड़े, है ना। तो इस तरीके का लोगों का ग्रुप बनता है, ना कि ये बुद्धिजीवियों का ग्रुप बनता है। तो विचारों में भिन्नता आना, अपनी अपनी डफली अपना अपना राग, ठीक है।
दूसरा, नेकी और पूछ पूछ कर, कहने का मतलब है नेकी और नेकी करने से पहले पूछ पू, पूछने की कोई जरूरत नहीं होती, नेकी पूछ पूछ कर करनी चाहिए, पूछ पूछ कर नेकी करना, सोच समझ कर किसी के साथ नेकी करना। तो ये आंसर ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। ये सब आंसर नहीं होने वाला है। अब आता है आपका समय, लिखा है पड़े फारसी बेचे तेल यह देखो कुदरत का खेल, पड़े फारसी बेचे तेल यह देखो कुदरत का खेल। इस क्वेश्चन का आंसर भैया, अरे क्वेश्चन नंबर 21 का जो आंसर होगा वो आपको कमेंट बॉक्स में करना है, कमेंट बॉक्स में आपको आंसर करना है और बताना है कि भाई साहब 21 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा मुहावरा है, आप करोगे तो मेरा दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। दूसरा, जो गरजते वो बरसते नहीं, मतलब क्या है, जो व्यक्ति ज्यादा बोलता है ये कर लेंगे वो कर लेंगे, देख लेना ये हो जाएगा वो हो जाएगा, हम पढ़ लेंगे हम निकाल लेंगे, ओवर कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत खराब चीज होता है, हम आपको बताते हैं। कॉन्फिडेंस सही चीज है लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस बहुत चीज है। इसी ओवर कॉन्फिडेंस में अच्छे अच्छे चले गए भाई, है ना। कॉन्फिडेंस देखना है आपको कि भैया आपके पास कॉन्फिडेंस लेवल क्या है, आप इस काम को सही तरीके से कर सकते हैं और आपको करके उसको किसी भी कंडीशन में दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या है कि जो गरजते बरसते नहीं, मतलब जो ज्यादा बोलते हैं, जो व्यक्ति बहुत बोलते हैं विशेष रूप से सफल नहीं होते हैं। इसलिए हमेशा सिखाया गया है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, L I S T N होता है और S I L E N T होता है। देखो ये हो गया हमारा लिसन और ये हो गया हमारा साइलेंट। दोनों का जो वर्ड का जो लेटर है भाई, दोनों के वो वर्ड का जो लेटर है वो बिल्कुल बराबर है, समझ रहे हो बात को। दोनों के वर्ड का जो लेटर बिल्कुल बराबर है, मतलब किसी बात को सुनना और चुपचाप सुनना, कब तक, जब तक सामने वाला गलत नहीं बोल रहा हो तब तक। तो ये लाइफ में अगर दो चीज अगर आप एब्जॉर्ब कर लेते हैं ना, अगर आप सही से अपने अंदर बसा लेते हैं, तो मुझे लगता है कि सफलता कहीं से कोई छूने में आपको कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि चुपचाप रहना और सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। अच्छा श्रोता ही अच्छा वक्ता हो सकता है। अच्छा जब सुनोगे नहीं तो अच्छा बोलोगे कैसे, ठीक है। तो ये सुनना चुपचाप और कम बोलना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा, होनहार वीरवान के हो चिकने पात, क्वेश्चन नंबर 23 का भी आंसर करिएगा। 21 हो गया, 23 हो गया। चलिए अब हम लोग 24 पे आते हैं। घी खाया बाप ने सूंघो मेरे हाथ, घी खाया बाप ने सूंघो मेरे हाथ। इसको एक और तरीके से कह सकते हैं कि कमाए धोती वाला और खाए टोपी वाला। तो हम लोग कह सकते हैं पिता की संपत्ति का अधिकार होना। गलत, गलत, बिल्कुल सवाल गलत, आप हार चुके हैं 2 लाख रुपए। दूसरे के श्रेष्ठ काम का श्रेय, श्रेय होगा, श्रेय, श्रेय होगा भाई, श्रेय स्वयं लेना, ये बिल्कुल सही है, ठीक है।
दूसरे के श्रेष्ठ कार्य का श्रेय क्या है, स्वयं लेना, मतलब करे कोई खाए कोई, समझ रहे हैं बात को। चलिए बहुत जगह ऐसा होता है भाई कि, लेकिन क्या कीजिएगा। आगे चलते हैं कि घर आए नाग न पूजिए बाबी पूजन जाए, घर आए नाग न पूजिए बाबी पूजन जाए। आप इस क्वेश्चन का 25 का भी आंसर करेंगे। बहुत अच्छा है मुहावरा, बहुत अच्छा है, आने का पूरा का पूरा संभावना। ऐसा ऐसा क्वेश्चन हम लोग पूरा भर भर के कर लेंगे ना तो फिर क्वेश्चंस आने का बहुत ज्यादा संभावना है। अगर आप चाहते हैं क्लास डेली चले तो वीडियो को एक बार शेयर कीजिएगा, थोड़ा सा प्यार दीजिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले वीडियो में, लेकिन कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, आंसर देना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, और साथ में आज जो 50% डिस्काउंट का ऑफर है उसका लाभ जरूर से उठाएं। एक बहुत अच्छा खुशखबरी, बहुत बवाल चीज मैं आप लोग के ला-, के लिए लाने वाला हूं और बेहतरीन चीज जिसकी तलाश में आप पूरा मार्केट घूम रहे हैं, इधर उधर आप लोग टटोल रहे हैं कि भाई ये चीज कहीं, कहीं से भी मुझे मिल जाए, वो चीज मैं आप लोगों को लाकर देने वाला हूं। ठीक है, तो चैनल पे बने रहिए, हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।